साथियो स्पोर्स एक स्कील है और एक सभाव भी है। स्पोर्स एक टैलेंट है और ये एक संकल्प भी है। खेल के विकास में ट्रेनिंग का अपना महत्व है और साथ ही ये भी आवश्रक है कि खेल की प्रतियुगिताएं स्पोर्स टूर्नामेंट्स लगाता चलते रहने चाहिए। इससे खेलाडियों को अपने ट्रेनिंग को लगाता टेस्ट करने का मोका मिलता है। अलग-अलग शेत्रों में अलग-अलग स्तर पर होने वाली खेल प्रतियुगिताएं खिलाडियों की बहुत मदद करती है। इससे खिलाडियों को अपने सामर्थ के बारे में तो पता चलता ही है, वो अपनी खुद की टेखनिक भी डिवलप कर पाता है। खिलाडियों के कोचेश को भी पता चलता है कि उसके शिष्य में जिसको उसने सिखाया है, अभी कौन सी कमियां रह गई है। कहा सुधार की जरूत है, कहा सामने वाला खिलाडियों उसपर भारी पड़ रहा है। इसलिए ही साउसत महाकुम से लेकर राष्ट्य खिलो तक खिलाडियों को जादा से जादा मोके दिये जा रहा है। इसलिए ही आज देश में जादा से जादा यूथ गेम्स हो रहे हैं, यूनिवर्सिटी गेम्स हो रहे हैं, विंटर गेम्स हो रहे हैं, इन गेम्स में हर साल हजारों खिलाडी हिस्सा ले रहे हैं। खेलो इंडिया अभ्यान के तहट हमारी सरकार खिलाडियों को आर्थिक मदद भी दे रही है इस समय देश में पचीस सो से ज़्यादा एथलेट्स ऐसे हैं जिनों खेलो इंडिया अभ्यान के तहट हर मैने पच्चास हजार रुपिये से ज़्यादा दिये जा रहे हैं ओलिम्पिक में जाने वाले खिलाडियों को हमारी सरकार की टारगेट ओलिम्पिक पोडियम स्कीम टॉप से बहुत मदद मिल रही है इस स्कीम के तहद भी हर महने करीब करीब पांच सो खिलाडियों को आर्थिक मदद दी जा रही है अंतर राष्टिय स्तर के कुछ खिलाडियों की जरूरत को देखते हुए सरकार ने उने धाई करोड रुपिय से लेकर साथ करोड रुपिय तक की मदद की है